My Mister Unpredictable episode six. घर के अंदर जाते ही पल्लवी जी राधिका को कहती हैं, बेटा तुम जाकर अपने रूम में फ्रेश हो जाओ, मैं नीचे डाइनिंग टेबल पर खाना लगाती हूँ। अपनी माँ की बात को सुनकर राधिका जी माँ बोलकर सेकंड फ्लोर पर अपने बने हुए कमरे की तरफ चली जाती है। जैसे ही राधिका सीढ़ियाँ चढ़कर अपने रूम के पास पहुंचती है तो उसे अपने बचपन की यादें याद आने लगती है, जिन्हें याद करके उसके चेहरे पर मुस्कान आ जाती है और वो दरवाज़ा खोलकर कमरे में चली जाती है। कमरे के अंदर जाते ही वो देखती है कि जैसे वो अपना कमरा छोड़कर गई थी, कमरा वैसे का वैसे ही है, पर कमरे को देखकर ऐसा लग रहा था कि कमरे की सफाई रोज ही होती है और ये सब देखकर राधिका के चेहरे पर एक संतुष्टि भरी मुस्कान आ जाती है और वो फिर बाथरूम में फ्रेश होने चली जाती है। फ्रेश होने के बाद राधिका अपने रूम से अपने घर के कपड़ों में तैयार होने के बाद निकलकर डाइनिंग टेबल पर अपने पापा के पास जाकर बैठ जाती है, जहां पहले ही सभी बैठे हुए थे और राधिका की मां पल्लवी जी सबको पूजा जो घर में ही काम करती थी उसके साथ मिलकर सबको खाना परोस रही थी। घर में वैसे तो सभी काम को करने के लिए नौकर थे, पर पल्लवी जी घर वालों के लिए खाना खुद ही बनाना पसंद करती थी और ये बात रमा जी को भी बहुत पसंद थी और आज स्पेशली सारा खाना राधिका के मनपसंद का बना था। कुछ देर बाद सभी का खाना हो जाता है और सब वहीं पास में सोफे पर बैठकर चाय का लुत्फा उठाते हुए बातें करने लगते हैं और राधिका वहां अब्रॉड में कैसे रहती थी उसकी बातें करने लगती है। तभी बातों ही बातों में संजीव जी जो राधिका के सामने वाले सोफे पर बैठे हुए थे, वो राधिका से पूछते हैं, तो बेटा तुमने हमारी company as a CEO join करने के बारे में क्या सोचा है? उद्धरण चिन्ह। अपने पापा की बात को सुनकर राधिका उन्हें कहती है, पापा मैं अभी हेड कंपनी को एज अ सीईओ नहीं ज्वाइन करना चाहती, अभी मैं हमारी कोई छोटी कंपनी को ही संभालना चाहती हूँ, ताकि मुझे यहाँ के बिजनेस का थोड़ा एक्सपीरियंस मिले और इसी बहाने मैं यहाँ की शेयर मार्केट पर भी अच्छी पकड़ बना सकूँ। अपनी बेटी की बात को सुनकर संजीव जी बात को समझ जाते हैं और उन्हें इस बात चिंता भी नहीं थी कि राधिका ठीक से बिजनेस नहीं संभाल पाएगी, क्योंकि अब्रॉड में राधिका ने पढ़ाई के साथ साथ वहां पर भी फैमिली बिजनेस को बहुत अच्छे से संभाला था। इसलिए वो राधिका से कुछ देर सोच के कहते हैं, ठीक है बेटा, तो तुम अब से सिटी में हमारे बिजनेस को संभालोगी और वहां की सीईओ अब तुम हो।
अपने पापा की बात को सुनकर राधिका अपना सर हाँ में हिला देती है और जब वहीं पर बैठी पल्लवी जी जब ये बात सुनती है तो उन्हें पता लगता है कि उनकी जो बेटी अभी इतने सालों बाद अपने घर वापस आई है वो फिर से उनसे दूर सिटी ए में बिजनेस के लिए वही रहने जा रही है। तो इसलिए वो संजीव जी को कहती है, अभी तो राधिका घर वापस आई है और आप फिर से उसे दूर भेज रहे हैं। और ये बोलकर वो उदास हो जाती है। वहीं पर जब राधिका अपनी माँ को ऐसे उदास देखती है तो वो आगे बढ़कर उनका हाथ पकड़ लेती है और उनसे कहती है, माँ मैं बस कुछ महीनों के लिए ही तो जा रही हूँ और आप बिल्कुल भी टेंशन मत लो, मैं हर वीकेंड आपसे मिलने यहाँ आती रहूंगी। और इतना बोलकर राधिका अपनी माँ को मनाने लगती है। कुछ देर बाद पल्लवी जी राधिका की बात को मान जाती है, पर शर्त ये थी कि राधिका को हर वीकेंड यहाँ घर वापस आना होगा, जिस पर राधिका भी तैयार हो जाती है।
बात को संभलता हुआ देख संजीव जी भी खुश हो जाते हैं और फिर कुछ सोचते हुए वो राधिका से कहते हैं, बेटा तुमने वहाँ बिजनेस संभालने के बारे में तो सोच लिया है, पर क्या तुमने अभी तक अपना कोई पर्सनल असिस्टेंट चुना है? क्योंकि रोहन जो तुम्हारा एब्रॉड में पर्सनल असिस्टेंट था वो तो अभी भी वहाँ के बिजनेस को संभाल रहा है। रोहन वर्मा जो संजीव जी के पर्सनल असिस्टेंट राजेश वर्मा का बेटा है, वो भी राधिका के साथ ही बिजनेस स्टडीज के लिए एब्रॉड गया था और वहाँ पढ़ाई के साथ साथ राधिका के असिस्टेंट के तौर पर भी काम करता था। अपने पापा की बात को सुनकर राधिका उन्हें कहती है, हाँ पापा, मैं इस बारे में बारे में काफ़ी टाइम से सोच रही हूँ और मैंने सोचा है कि मैं इस बार सिटी ए में इंटरव्यू के जरिए एक नया असिस्टेंट चुनूं और मैं सोच रही हूँ कि ये इंटरव्यू मैं आज से पाँच दिन बाद वहीं के ऑफिस में लूँ। अपनी बेटी की बात को सुनकर संजीव जी कहते हैं, ठीक है बेटा, मैं कंपनी में इन्फॉर्म कर देता हूँ कि अगले वीक से तुम वहाँ का सारा काम संभालोगी और साथ ही इंटरव्यू भी आज से पाँच दिन बाद रखवा देता हूँ। आज के एपिसोड में इतना ही। आगे के एपिसोड के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपने हमारे पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो वो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं।